Good morning students, my name is Kishan Kumar Nirvan, lecturer mechanical engineering department, government polytechnic college Chittorgarh. आज हम डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर वन के हायर पेयर्स और उसके एग्जाम्पल्स के बारे में। आपके क्वेश्चंस आता है शॉर्ट आंसर कि हायर पेयर्स क्या होते हैं और उनके एग्जाम्पल कौन-कौन से होते हैं। तो आज हम देखते हैं हायर पेयर्स। तो when a pair has a point और line contact between the links it is known as a higher pair. कि जब पेयर ऑफ लिंक्स, जब दो लिंक के बीच में आपस में जो कांटेक्ट है वो कांटेक्ट या तो पॉइंट कांटेक्ट हो या फिर लाइन कांटेक्ट हो, तो उन पेयर्स को हम हायर पेयर्स कहते हैं। The contact surface of the two links are dissimilar. यहाँ पर दोनों ही जो आपके लिंक है उन दोनों के बीच में जो कांटेक्ट होता है वो डिसिमिलर प्रकार का हो सकता है, सिमिलर भी हो सकता है, डिसिमिलर भी हो सकता है। ठीक है, इसके एग्जाम्पल्स है आपके wheel rolling on a surface, कि एक व्हील जो है सरफेस के ऊपर रोल हो रहा है। सेकंड एग्जाम्पल है आपके cam and follower pairs. Third होता है टूथ गियर्स, गियर्स जिनमें दो ड्रम्स जिनके ऊपर जो है टीथ जो है उभरे हुए होते हैं उनको गियर्स कहते हैं। तो गियर्स वाले चैप्टर्स में हम देखेंगे। तो आपके फोर्थ है बॉल एंड रोलर बियरिंग। तो इस तरीके से आपके टोटल चार एग्जाम्पल हो गए। आपको कोई भी दो या तीन एग्जाम्पल का नाम लिखने हैं, हायर पेयर्स क्या होते हैं और उनके बाद इन एग्जाम्पल्स का नाम देना है। ओके, कि when a pair has a point और लाइन कॉन्टैक्ट, जब दो पेयर्स, जब एक पेयर के बीच में यानी कि दो लिंक के बीच में जब आपस में कॉन्टैक्ट जो है लाइन कॉन्टैक्ट हो या फिर पॉइंट कॉन्टैक्ट हो, वो हायर पेयर्स होंगे और उनके अंदर जो सरफेस ऑफ कॉन्टैक्ट है वो डिसिमिलर टाइप का होता है और उनके ये एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, उसके बाद देखते हैं जैसे roll, wheel rolling on a surface point contact. यहाँ आप देख सकते हैं कि जो ये सरफेस है हमारे पास, ये, ये रोलर है और ये सरफेस है, इन दोनों के बीच में जो है यहाँ पर इस जगह पर ये पॉइंट कांटेक्ट होता है। और ये पॉइंट कांटेक्ट अगर इसी रोलर को आप सेकंड के अंदर देखिए, पॉइंट या लाइन कांटेक्ट यहाँ पर, इसके अंदर जब ये रोलर है ये कंटिन्यू आगे की ओर जाता है तो ये एक तरह से पूरी लाइन बनाता है, इसको हम लाइन कांटेक्ट भी कह सकते हैं। उसके बाद देखते हैं cam and follower pairs. Cam और फॉलोवर पेयर्स क्या होते हैं। तो a cam is a mechanical member use to impart desire motion to a follower by direct contact.
एक cam is a mechanical member. Cam क्या है? एक मैकेनिकल मेंबर है जिसका यूज जो है हम एक desired motion में desire motion to a follower, कि हम फॉलोवर के थ्रू जो हमें कोई भी डिजायर मोशन है वो प्राप्त करने के लिए वो मोशन हम जो देते हैं वो केम के थ्रू देते हैं। ठीक है, तो a cam is a mechanical member, a cam is a mechanical member use to impart desired motion to a follower by direct contact. कि इसमें इसमें क्या होता है कि आप केम और जो फॉलोवर है वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आते हैं और केम के थ्रू हमें जो रिक्वायर्ड मोशन है वो फॉलोवर को दिया जाता है। तो मोशन ऑफ केम, ये आपके डायरेक्ट जो है क्वेश्चन है उसके अंदर भी पूछा जाता है कि मोश, मोशन ऑफ केम क्या है कि रोटेटिंग और रेसिप्रोकेटिंग, ये आपके डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एसएससी और एसएससी जेएन और अदर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, उनके अंदर है कि किस टाइप के मोशन होते हैं। तो केम के अंदर जो मोशन है वो रोटेटिंग एंड रेसिप्रोकेटिंग टाइप होते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आते हैं। और मोशन ऑफ फॉलोवर, मोशन फॉलोवर का मोशन कौन कौन सा हो सकता है, तो रोटेटिंग वो रोटेट हो सकता है, रेसिप्रोकेटिंग यानी कि वो रेसिप्रोकेट हो सकता है, और ऑसिलेटिंग यानी कि वो ऑसिलेट हो सकता है। तो a cam and follower combination belong to the category of higher pairs. Cam और फॉलोवर का जो कॉम्बिनेशन है वो एक हायर पेयर की कैटेगरी में आता है। A driver member known as a cam, जो ड्राइवर मेंबर है उसको हम केम कहते हैं और ड्रीवन मेंबर जो है उसको हम फॉलोवर कहते हैं। Okay, a frame which support the cam and guides the follower, और एक फ्रेम का यूज किया जाता है जो केम और फॉलोवर दोनों को गाइडेड प्रदान करती है, सपोर्ट प्रदान करती है। ये आप देख सकते हैं केम एंड फॉलोवर। तो ये देखिए यहाँ पर एक केम है, यहाँ पर एक गाइडेड है, ये केम जो यहाँ पर रोटेट होती है और ये आपके फॉलोवर है, ये आपके फॉलोवर है जो क्या होता है रेसिप्रोकेट होता है। जैसे ये यहाँ पर है, ये सेंटर, इसमें सेंटर पे नहीं है, जैसे ये यहाँ पर रोटेट होगी तो इसके थ्रू जो है ये केम फॉलोवर जो है कभी ऊपर जाएगा कभी नीचे जाएगा। उसी तरीके से ये देखिए ये आपके केम हो गई, ये आपके फॉलोवर हो गया। और जब ये रेसिप्रोकेट होता है, जब केम जो है रेसिप्रोकेट होती है तो ये इस तरीके से यहाँ पर टच है तो ये कंटिन्यू डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में रहता है। तो जब ये ये फॉलोवर इस साइड में जाएगा के के एम, तो फॉलोवर यहाँ से ऊपर की ओर जाएगा और इसकी जो है हाइट ऊपर की ओर बढ़ती हुई चली जाएगी। और जब ये वापस लेफ्ट साइड राइट साइड के अंदर मूव करेगा तब उसकी हाइट जो है कम होती जाएगी। इस तरह से हम डिजायर्ड मोशन प्राप्त करते हैं। ठीक है, इसी तरीके से जब दो गियर्स होते हैं आपस में मैश होते हैं तो उन दोनों के बीच में जो कॉन्टैक्ट होता है वो एक पॉइंट कॉन्टैक्ट होता है। और रोलर एंड बॉल बियरिंग्स के अंदर भी आपके जो है डायरेक्ट लाइन कॉन्टैक्ट होता है, ये भी हायर पेयर्स की कैटेगरी में आते हैं। तो आपको सिर्फ जब भी पूछा जाए शॉर्ट आंसर में आता है कि हायर पेयर्स क्या होते हैं और इनके एग्जांपल्स दीजिए, तो आपको सिर्फ इसकी डेफिनेशन कि हायर पेयर्स क्या होते हैं कि जब एक पेयर के बीच में जो सर्फ कॉन्टैक्ट ऑफ सरफेस है वो या तो पॉइंट कॉन्टैक्ट हो या फिर लाइन कॉन्टैक्ट हो, उनको हम हायर पेयर्स कहते हैं। और दोनों ही सरफेस का जो कॉन्टैक्ट है वो डिसिमिलर प्रकार का होता है। और हमें ये दो एग्जांपल्स जो है आपके कि व्हील रोलिंग ऑन सरफेस, चाहे वो कर्व सरफेस हो या फिर स्ट्रेट लाइन हो, and cam and follower pairs. Okay, thank you so much.